नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आज हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मजाक यही है कि अगर कोई ये कहता है कि हिंदुस्तान के अंदर कानून का राज है, हिंदुस्तान के अंदर कोई संविधान लागू होता है, कोई सीआरपीसी है, तो वो बिल्कुल अब नॉन एग्जिस्टेंट लग रहा है, क्योंकि जिस तरीके से Arnab Goswami के साथ व्यवहार किया जा रहा है, जिस तरीके से महाराष्ट्र की सरकार, मुंबई की पुलिस एक पत्रकार को हैरास कर रही है, उससे तो एक बात बिल्कुल साफ है कि जिसके पास सत्ता है, जिसके पास पैसा है, वो हिंदुस्तान के अंदर कुछ भी मनमानी कर सकता है। उसे रोकने वाला न कोई केंद्र सरकार है, न कोई राष्ट्रपति है, न कोई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, न जुडिशरी है, न कोई संगठन है, न कोई इंस्टीट्यूशन है। इस देश में सब मूक दर्शक बने हुए हैं और एक पत्रकार को एक टेररिस्ट की तरह उसके साथ व्यवहार किया जा रहा है। और लोग ये दुहाई देते हैं बड़ी ही बेशर्मी के साथ कि हिंदुस्तान सबसे बड़ा दुनिया का एक डेमोक्रेटिक मुल्क है। अब जिस तरीके से आज सवेरे Arnab Goswami को जगाया गया साढ़े छह बजे, उसको घसीटा गया, उसके साथ पिटाई की गई और उसे एक जेल, एक जिसको कह सकते हैं खूंखार जेल, जहां टेररिस्टों को रखा जाता है, जहां तमाम दाऊद इब्राहिम के गुर्गे रखे हुए हैं, जहां पे बड़े-बड़े जैसे अबू सलेम जैसे खूंखार आतंकवादी को भी जिस जेल में जाने से डर लगता है, उन जगह, उस जगह पे, उस जेल में Arnab Goswami को भेजा गया है। और वो चीख चीख कर वो विनती कर रहा था कि Supreme Court से गुहार लगाओ, केंद्र सरकार से गुहार लगाओ, लेकिन किससे गुहार लगाया जाए? सबके कान बंद हैं, सबके मुंह में दही जमी हुई है, कानून को तोड़ा जा रहा है। दिन के उजाले की तरह इससे भी ज्यादा कोई बात नहीं हो सकती कि सारे लोग जान रहे हैं कि Arnab Goswami को महाराष्ट्र की सरकार, मुंबई की पुलिस सबक सिखा रही है। उसकी पत्रकारिता, उसके स्टाइल, उसकी बातचीत का हिसाब किताब किया जा रहा है, उसे पनिश किया जा रहा है कि उसने क्यों Palghar के साधुओं की लिंचिंग के मुद्दे को लेकर उसने लक्ष्मण रेखा क्रॉस की। उससे हिसाब किताब लगाया जा रहा है कि वो क्यों सुशांत की मौत पे एक एक्टिविस्ट के तरह वो एंकरिंग करने लग गया। उससे हिसाब किताब लिया जा रहा है कि वो क्यों महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के नाम के आगे जी नहीं लगाता, शरद पवार जी क्यों नहीं कहता? और ये सारी चीजें हो रही है, देश की जनता व्याकुल है, परेशान है। Capital TV के टेलीफोन पे कम से कम सौ से ज्यादा फोन कॉल्स आ चुके हैं, लोग रो रहे हैं, लोगों को ये चिंता सता रहा है कि कहीं उसकी हत्या तो नहीं कर दी जाएगी, जेल के अंदर कोई कुछ हो सकता है, क्योंकि ये बड़ा ही, ये जो जिस जेल में उसको डाला गया है वहां तो खूंखार अपराधी सब बैठे हुए हैं और जेल के अंदर कोई हादसा हो जाता है, उसे कुछ नुकसान पहुंच जाता है, खुदा न खास्ते कोई कुछ बवाल मच जाता है, कोई हानि हो जाती है, तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा? क्या केंद्र सरकार इसके लिए इसकी जिम्मेदारी लेगी? क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इसके लिए जिम्मेदारी लेंगे? क्या जुडिशरी जिम्मेदारी लेगी? मुंबई की हाई कोर्ट वो जिम्मेदारी लेगी? महाराष्ट्र की सरकार जिम्मेदारी लेगी? मुंबई की पुलिस जिम्मेदारी लेगी? कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है और ये सारी चीजें देश के सामने हो रही है और बहुत ही निर्लज्जता के साथ कानून का बखिया उधेड़ा जा रहा है, लेकिन सब के सब चुप है। आज जो मसला गंभीर इसलिए हो रहा है क्योंकि कई सारे लोग सवाल उठ रहे हैं, सोशल मीडिया में कई लोग नाच रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, दिवाली मना रहे हैं, ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हुआ Arnab Goswami को सबक सिखाया गया और जुडिशियल कस्टडी पंद्रह दिन का है तो लोग कह रहे हैं कि भाई पंद्रह दिन तो उसको जेल में रहना ही चाहिए। ये बात सही है कि अगर पुलिस कस्टडी होती तो उसमें Arnab Goswami को थाने में रखा गया होता, वहां पे पूछताछ की गई होती, वहां पे उसको टॉर्चर भी किया गया होता। जिस तरीके से Arnab Goswami के साथ वहां पे थाने के अंदर Mumbai Police, जो, जो उनका आरोप है, हाईकोर्ट में अर्नब के वकील ने साफ-साफ बताया कि उसे जूते से मारा गया है, उसके स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी आई है, हाथ में चोट है और उसे एक अजीबोगरीब किस्म का एक लिक्विड पिलाया गया है जिससे वो बिल्कुल उसका गला जो है वो चोक हो गया। वो उस वो लिक्विड क्या है, क्या हो रहा है, किस तरह की चीजें, और उसे पानी पीने नहीं दिया जा रहा है। ये सारी चीजें तो बिल्कुल ही अन्याय से भी ज्यादा कुछ अगर हो सकता है तो उसके लिए कोई शब्द भी नहीं है कि ये किस तरीके से एक पत्रकार के साथ ट्रीटमेंट किया जा रहा है। लेकिन टेक्निकल बात यह है कि अगर किसी शख्स को जुडिशियल कस्टडी में रखा जाता है तो उसकी जगह जेल ही है। ये आर्गुमेंट दिया जा रहा है कि इसमें कौन सी नई बात हो गई कि अगर जुडिशियल कस्टडी है तो लोगों को जेल भेजा ही जाएगा। लेकिन इसमें एक और जो पहलू जिसे लोग छिपा रहे हैं, जो लोग Arnab Goswami के खिलाफ सोशल मीडिया में आप ये कह सकते हैं कि वो लिख रहे हैं या फिर जो खुशियां मना रहे हैं, उनको ये बात पता होना चाहिए कि ये कोरोना काल है और क्वारंटाइन के लिए जिस जगह पे Arnab Goswami को रखा गया था वो एक टेम्पररी जेल है।
वो जेल का ही एक हिस्सा है, क्योंकि जो जो अपराधी जो पकड़े जा रहे हैं उनको जेल के अंदर रख करके क्वारंटाइन नहीं किया जा सकता, क्योंकि कैदियों के अंदर भी वो कोरोना फैल सकता है। इसलिए Mumbai Police ने अलग व्यवस्था कर रखी थी कि एक जगह पे जहां पे सारे कैदियों को जिनको क्वारंटाइन किया जा रहा था, तो चौदह दिन की क्वारंटाइन तो रखा ही जाएगा। आपने क्वारंटाइन किया जब सुशांत के केस में एक आईपीएस ऑफिसर बिहार से जब मुंबई पहुंचा था तो उसको आपने क्वारंटाइन कहां किया था? आपने तो उसे उसके लिए जो quarantine centre है वहां आपने भेजा था। तो बाकी कैदियों के साथ आप भेज रहे हो उसको quarantine centre, लेकिन तीन दिन के अंदर ही आप Arnab Goswami को उस जेल में पहुंचा रहे हो जिस जेल का इतिहास बहुत ही दागदार रहा है। और इस तरह के जेल में आप देश के सबसे जो कह सकते हैं पॉपुलर जर्नलिस्ट को आप वहां लेकर के जा रहे हो, ये किस तरह का न्याय है? ये किस तरह का न्याय है? Arnab Goswami की वाइफ लगातार मिन्नतें कर रही है कि उसकी जान खतरे में है वहां पे, लेकिन किससे गुहार लगाया जाए? सब तो चुप है, कोर्ट चुप है, केंद्र सरकार चुप है, महाराष्ट्र सरकार से तो कोई उम्मीद नहीं है, Mumbai Police से कोई उम्मीद नहीं है। और इसलिए कुछ लोग अब राष्ट्रपति के पास गुहार लगाने के लिए पहुंचे हैं। अब राष्ट्रपति क्या करेंगे? राष्ट्रपति के पास ये बात तो पहुंचाई जा रही है, लेकिन राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं इसमें? अगर केंद्र सरकार अगर इसमें कोई प्रोएक्टिव रोल नहीं लेती है, कोई एक्शन नहीं लेती है, तो राष्ट्रपति भी तो बिल्कुल हिंदुस्तान में वो कुछ कर नहीं सकते। ज्यादा से ज्यादा वो बात कर सकते हैं, महाराष्ट्र के गवर्नर से बात कर सकते हैं, चीफ मिनिस्टर से बात कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से हो रहा है, लेकिन जो हो रहा है Arnab Goswami के साथ, वो तो बिल्कुल न्याय से बिल्कुल परे है। ये तो सरासर अन्याय है जो Arnab Goswami को झेलना पड़ रहा है। और किस बात के लिए झेलना पड़ रहा है? उस बात के लिए झेलना पड़ रहा है महाराष्ट्र के अंदर जिस बात के लिए बाला साहब ठाकरे लगातार लड़ते रहे। मुझे याद आ रहा है वो वाकया जब बाला साहब ठाकरे को इसी तरीके से इस शरद पवार की सरकार ने गिरफ्तार करने की कोशिश की थी, उन्हें घसीटा गया था। और क्यों? उनका बाला साहब ठाकरे का जुल्म क्या था? तो जुल्म बस इतना था कि वो हिंदुओं के फेवर में बात करते थे। वो जब वो भी किस किस आरोप में कि 1992 में बाला साहब ठाकरे ने एक लेख लिखा था सामना में, उसका हिसाब किताब दस साल बाद, पंद्रह साल बाद शरद पवार की सरकार ने उनको गिरफ्तार करके किया था। तो वो उस समय भी काफी बवाल मचा था। और आज उनके ही सुपुत्र के सरकार के अंदर उन्हीं मूल्यों के लिए, उन्हीं चीजों के लिए Arnab Goswami को जेल में डाला जा रहा है। समय का पहिया किस तरह से घूमता है और किस बेदर्दी से घूमता है, ये आज महाराष्ट्र के लोगों को समझ में आ रहा है। मैं एक बात को बिल्कुल बिना लाग लपेटे कह सकता हूं, महाराष्ट्र की सरकार ने अपने वोटरों, अपने समर्थकों, बाला साहब ठाकरे को जो पूजते हैं जो लोग, उन लोगों के आंखों के सामने ये पूरी तरीके से ये सरकार इलेजिटिमेट बन गई है। इनका जो पूरा जो साख है वो जमीन में मिल गया है। शिवसेना किस तरीके से अपने ही समर्थकों के बीच समर्थन मांगने जाएगी ये तो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन देश भर से जिस तरीके से खास करके महिलाओं के बीच Arnab Goswami के लिए आंसू निकल रहे हैं उनकी आंखों से, ये आंसू बेकार नहीं जाने वाले हैं। कल 3 बजे Bombay High Court की तरफ से फैसला सुनाया जाएगा, जिससे यह तय होगा कि Bombay High Court Arnab Goswami को रिलीज करती है, बेल देती है या फिर उसे कहती है कि अभी और 15 दिन आपको जो है जेल के अंदर ही रहना पड़ेगा। लेकिन कल जो कुछ होगा उसमें एक बात तो बिल्कुल साफ है कि Arnab Goswami के सामने एक ऑप्शन जरूर खुल जाएगा। अगर बेल मिल जाती है तो देश के करोड़ों लोग जो सुशांत के लिए न्याय मांग रहे थे, जो Arnab Goswami के फैन हैं, उनके लिए राहत भरी खबर तो आ जाएगी। और अगर बेल नहीं मिलता है तो Arnab Goswami की जो लीगल टीम है उनके पास ये ऑप्शन होगा कि वो इमीडिएटली बिना वक्त गवाए वो Supreme Court का दरवाजा खटखटा सकते हैं। अब देखना यह है कि जो Supreme Court आतंकवादियों के लिए रात के अंधेरे में खुल सकता है, वो एक नेशनलिस्ट पत्रकार, एक हिंदूवादी पत्रकार के लिए वो दरवाजा खुलता है या फिर बंद हो जाता है। Arnab Goswami के साथ कल क्या होगा ये तो कल पता चलेगा, लेकिन एक बात आखिर में जरूर कहना चाहूंगा कि जिस तरीके से केंद्र सरकार ने इस पूरे केस में चुप्पी साध रखी है, कोई एक्शन नहीं लिया है, उससे प्रधानमंत्री मोदी के लाखों समर्थकों के बीच निराशा की लहर फैली हुई है। लोग कोस रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं कि हम लोगों ने इतना प्रचंड बहुमत देकर के जिस सरकार को केंद्र में स्थापित करवाया था वो इस मौके पे क्यों चूक कर गई, क्यों शिवसेना के खिलाफ किसी भी बीजेपी के लीडर ने एक भी बयान जारी नहीं किया। लोगों की चिंता अर्नब के स्वास्थ्य को लेकर के है, उसकी जान को लेकर के है कि कहीं उसके ऊपर कोई हमला तो नहीं होगा। और एक बात कहना पड़ेगा कि बीजेपी के एक लीडर हैं किरीट सोमैया, वो उस जेल के जेलर के साथ उन्होंने बातचीत की है। वो स्वयं जेल के जेल में जाकर उस जेलर से भी उन्होंने मुलाकात की है और जेलर ने कहा है कि जेल के अंदर Arnab Goswami के साथ कोई भी दुर्व्यवहार नहीं होगा, कोई पूछताछ नहीं होगी और कोई भी मेडिकल हेल्प की अगर जरूरत होगी उसे जेल में मुहैया कराया जाएगा। इसलिए जेलर की बात पे विश्वास किया जा सकता है। और जेल के अंदर वैसे भी इस तरह से जो बातें सोशल मीडिया में फैलाई जा रही है कि शायद उसके वहां पूछताछ हो, टॉर्चर किया जाए, उसको कुछ हार्म पहुंचाया जाए, उसकी उम्मीद बिल्कुल कम लग रही है।
कल तक जिस तरह से देश के करोड़ों लोग इंतजार कर रहे हैं कि Bombay High Court में क्या फैसला आता है, हमें भी उसका इंतजार रहेगा। तब तक आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।